Hey guys, welcome back to my another vlog. और ये मेरा व्लॉग है Diwali celebration vlog. So guys, firstly सभी को Diwali की ढेरों शुभकामनाएं। आप सभी के लिए ये Diwali हो खुशियों वाली, ये साल आपके लिए खूब सारी तरक्की, खूब सारी खुशियां लेकर आए। इसी के साथ मैं शुरू करती हूँ अपना व्लॉग। I hope कि आप मेरे इस व्लॉग को एंजॉय करेंगे। वीडियो के एंड तक बने रहना मेरे साथ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो भूलना नहीं वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, वो भी बेल वाले आइकन के साथ, जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप सबसे पहले मेरी वीडियो को देख सके। मैं बना रही हूँ यहाँ पर अपने मेन गेट के लिए फूलों की लड़ी, बंधनवार हम इसे बोल सकते हैं, पर इसमें मैंने जो है आम के पत्तों को तो यूज़ ही नहीं किया है। तो जल्दी से मैं ये एक बहुत अच्छी सी लड़ी, फूलों की माला, बंधनवार जो भी आप बोले वो मैं लगा देती हूँ, क्योंकि अभी बहुत सारे काम पड़े हैं वो भी तो निपटाने हैं। तो जल्दी जल्दी चलिए पहले हम इसको अपने गेट पर लगा देते हैं। और ये मेरा जो बंधनवार जो माला थी वो मैंने लगाकर रेडी कर दी है। लाइट ऑलरेडी हमने पहले ही यहाँ पर लगा दी है, तो ये हो गया है रेडी। अब थोड़ी सी चीज़ें जो घर के अंदर की है उनको थोड़ा सा डेकोरेट कर देती हूँ। और ये एक मैंने छोटा सा बॉर्डर जैसा रंगोली डिज़ाइन बनाया है अपने मेन गेट पर, और जहाँ पर हम पूजा करेंगे दीपावली की वहाँ पर मैंने। और अब टाइम हो गया है पूजा करने का, तो यहाँ पर अभी हम जला रहे हैं पहले माँ लक्ष्मी का जो मेन दिया होता है हमने उसको जलाया है, और उसके बाद जो भी छोटे छोटे दिए और कैंडल्स हैं हम उनको जला के सभी को तब पूजा करेंगे और फिर हम करेंगे इनको डेकोरेट।
सारे दिए जल चुके हैं। अब फाइनल जो है हमें करनी है अपने प्रसाद और दिया धूप की तैयारी, वही सब मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो उसके बाद करते हैं हम अपनी पूजा, और पूजा करने के बाद मिलती हूँ मैं आपसे अपनी दिया डेकोरेशन।
यहाँ पर अपने कॉरिडोर में ना मैं सबसे बाद में अपने दिए रखे हैं, पहले अपने घर में पीछे बालकनी में हर जगह सजा दिए हैं, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी भी हवा लगती है तो दिए जो हैं वो बंद हो जाते हैं। तो पहले पूरा घर और जो एरिया है जहाँ पर हवा नहीं लगती वहाँ पे डेकोरेट करके मैं फिर बाद में यहाँ पर आती हूँ, ताकि मैं इनको साथ साथ ना बुझने दूँ, इनको जलाती भी रहूँ। आप देख सकते हैं, देखिए थोड़ी सी हवा चल रही है, बहुत ही हल्की सी, उससे भी ये दिए बंद हो रहे हैं और अब मैं इनको बार बार बस जलाती रहूँ। सो, बाहर के दिए हवा से जैसे कि बुझ रहे थे, मैंने आपको बताया, उनको बार बार जला रही थी तो काफ़ी टाइम तक मैं वहीं पर रही। अब फाइनली जो है घर के अंदर का मैं थोड़ा सा व्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ लाइट बंद करके, क्योंकि जो डेकोरेशन लाइट वाली होती है ना उसको लाइट बंद करके देखने में ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर मेन लाइट हमारी ओपन रहती है, खुली रहती है तो इतना नहीं पता चलता। तो कुछ फ़ोटो शूट, कुछ वीडियो शूट करने के लिए मैंने यहाँ पर जो है पूरी लाइट बंद की है, जिससे कि मैं अपनी जो डेकोरेशन मैंने की थी लाइट वाली और जो भी मैंने की थी वो आप अच्छे से देख सके। तो I hope कि आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा होगा, आपने इसको एंजॉय किया होगा। और अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को दिल खोल के लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स Family मेम्बर के साथ। और चैनल पर अगर आप पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, वो भी बेल वाले आइकन के साथ। और यहाँ पर अगेन फिर से फेरी लाइट के साथ थोड़ा सा फ़ोटोशूट। सो गाइज़, ये था मेरा छोटा सा Diwali celebration. I hope आपने एंजॉय किया होगा। मिलते हैं फिर एक और नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने साथ अपनों का रखिए ख्याल। Bye bye.